हेलो दोस्तों आपका स्वागत मेरे यूटी चैनल पर इंजीनर रोडीज गोतम आज मैं आपको दिखाने वाले हूं हनुआन तालाब और हनुआन तालाब के बीचे की सच्चाई इस तालाब के बारे में बता जाता है यह कभी खाली नहुआ दादा पर दादा उनके पर है यह अभी मैं एक एक्सपर्ट के पास जाऊंगा और उससे पूछू है आप देख सकते हैं जितने दूर दूर तक आपकी नेजर जाएगी इसका पाली देखिए अब कितना प्यारा पानी है अभी इतालाब गुस्ते में हैं बहुत हवाय चल लिए एक तदम रखते ही यह अधर यह पैड़ी बनिया है उसके पीछे बहारी तो बहुत दूरू से लोग आते हैं यहां पर इस तालाब का नजारा देखने के लिए किस्तियों में जूलने के लिए यहां पर इस्तिया लगी वी यह आज हवा तेज है सवाजे से कोई भी मल्ला यहां दिखेगा नि इसके ठीक पीचे है हनुमान बंदीर है बहुत बड़ा अब चुन सकते कि तरी प्यारी आवा जा रही है अब ही मैं आपके साथ जीवन भाई के पास जाओंगा प्रीश केमरा में हमें ले चले जीवन भाई की तरफ जीवन भाई हमें बताएंगे इस तालाव के सब्चाई के अबारे में उस टाइम पर जो कि अब हमारे पूर्वजों ने भी बताया है रही बहुत दूर साओंगे तालाब को देखने के लिए आपस माने जाता है कि हरुआज जी आये थे पर हरुआज जी ने पानी निकालने के लिए इस तालाब में लात मारी थी तब उस टाइम पर तालाब नहीं हुआ गरता था में ऑलाब तब यहां पर पहाडी पहारी थी हनवाण जीन लाद मारे के पुरी नहीं हुआ पासी के लोग बहुत अच्य तरह सकते हैं एक हमें बताएंगे किस्क जीवनॏ इन दिलो जीवन जी आपको सब कुछ बताएंगे तालाप के वारे में बताओगा चुछ महिमा बता दो हनुआ जी के महिमा रहे हैं अभी जीवन जी थोड़ा सर्मार है इस वैसे कुछ भूलनी पारें इनोंने कुछ खाया हुआ जीवन जीट कुछ इस जाओं के बारे में बताला चाहिए अब इस तालाओं के वारे मैं आइस राप किला पेये पहले क्या हुआ करता था या रॉए मंदिर माज़ें अभी इन्होंने बताए कि मंदिर में पीछ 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 इसके बार में कुछ बताया आप अब जीवन जी बता रहे हैं कि मंदिर में इनकी स्थापना की गई ती और जीवन जी कुछ बताईये मंदिर के बार में ये पहाडी पर कैसे कैसे सvert के मंदीर को बनाया गया। जये ओ देस्ध पर किलो को तोड़के बनाया गया यह बतार रहे एकि कि दात कि दर्स को आज के लिए इतना बहुत था है ओढ़ा does कि ना पर की जैसे का था है क ONE झाल